Congress से निकाले जाएंगे pappu yadav, दस दिन में बदल गए कांग्रेस के तेवर। कांग्रेस का पप्पू को अल्टीमेटम, जो महागठबंधन के खिलाफ वो हमारे साथ नहीं। पूर्णिया सीट से चुनाव लड़ने पर अड़ गए हैं pappu yadav. Pappu yadav के कांग्रेस में शामिल होने के दस दिनों में ही उन्हें पार्टी से निकालने की तैयारी शुरू हो गई है। एक तरफ जहां pappu yadav पूर्णिया सीट पर कांग्रेस का झंडा फहराने और rahul gandhi को पीएम बनाने का नारा बुलंद कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ पार्टी के भीतर उनके खिलाफ कार्रवाई की रणनीति बन रही है। एक तरफ pappu yadav साफ कर चुके हैं कि वो दो अप्रैल को पूर्णिया सीट से नामांकन पत्र दाखिल करेंगे, तो दूसरी तरफ कांग्रेस ने भी साफ कर दिया है कि अगर पप्पू ने महागठबंधन उम्मीदवार के खिलाफ चुनाव लड़ा तो उन पर सख्त कार्रवाई होगी। कांग्रेस ने साफ कर दिया है कि महागठबंधन की सीट शेयरिंग में कांग्रेस के कोटे में जो नौ सीटें आई हैं, पार्टी का अधिकृत उम्मीदवार वही होगा। बाकी सीटों पर गठबंधन के सहयोगी दलों से अधिकृत उम्मीदवार चुनाव लड़ेंगे। किसी भी सीट पर फ्रेंडली फाइट नहीं होगी। इस बीच कहा जा रहा है कि pappu yadav निर्दलीय चुनाव लड़ने की तैयारी में भी जुट गए हैं। यही कारण है कि कांग्रेस का झंडा फहराने की बात करने वाले pappu yadav ने अब खुद को जनता समर्थित उम्मीदवार बताने लगे हैं। इससे पहले पप्पू साफ कर चुके हैं कि मैं चुनाव लड़ूंगा तो पूर्णिया से ही, नहीं तो राजनीति छोड़ दूंगा। उन्होंने कहा कि पूर्णिया की जनता मेरी सांस है। दरअसल pappu yadav जब कांग्रेस में शामिल हुए थे तो राहुल और प्रियंका ने उन्हें भरोसा दिलाया था कि कांग्रेस पूर्णिया सीट उन्हें सौंपेगी, लेकिन इस सीट पर आरजेडी चुनाव लड़ने पर अड़ गई। लालू यादव ने सीटों के बंटवारे के ऐलान से पहले ही बीमा भारती को आरजेडी का सिंबल तक दे दिया था। ऐसे में पप्पू के लिए अब निर्दलीय चुनाव लड़ने के अलावा कोई और विकल्प नहीं बचा है। Bureau report, the Navdarpan news.